दक्षिण nagpur के बजरंग नगर में गली नंबर 10 में एक बहुत बड़ा नाला है। इस नाले की सफाई नहीं की जाने से बजरंग नगर परिसर में दुर्गंध फैल चुकी है तथा परिसर में मच्छरों का आतंक बना हुआ है। परिसर के नागरिक बीमार हो रहे हैं, लेकिन इस ओर मनपा के स्वास्थ्य विभाग या किसी पार्षद या विधायक का ध्यान नहीं है। जल्द से जल्द इस नाले की सफाई की जाए, ऐसी मांग बजरंग नगर के नागरिकों ने प्रशासन से की है। दक्षिण nagpur के अंतर्गत आने वाले बजरंग नगर गली नंबर 10 के परिसर से एक नाला ऐसा है जिसकी सफाई पिछले 7 माह से नहीं हुई है, जिसके चलते गंदगी का आलम है। नाले में पानी जमा होने से गंदगी बढ़ रही है। गटर का पानी इस नाले में छोड़े जाने से काफी दुर्गंध का सामना इस परिसर के नागरिकों को करना पड़ रहा है। इसकी शिकायत परिसर के नागरिकों ने इस प्रभाग के पार्षदों से की, लेकिन अभी भी पूर्ण रूप से नाले की सफाई नहीं की गई है। सफाई करने के नाम पर सफाई कामगार कभी कभार आते हैं, अपनी हाजिरी दर्ज करवाते हैं, लेकिन नाले की सफाई पूर्ण रूप से नहीं करते हैं, जिससे इस नाले की बदहाली हो रही है। नाले की सफाई नहीं की जाने से मच्छरों का आतंक है। परिसर के नागरिक भी बीमार हो रहे हैं। एक तरफ corona का आतंक है तो वहीं दूसरी ओर नाले में फैली गंदगी से बजरंग नगर के नागरिक परेशान हैं। इस ओर मनपा आयुक्त, स्वास्थ्य विभाग और प्रभागों के पार्षदों ने ध्यान देने की जरूरत है। लोकतंत्र में जीने वाले नागरिकों के स्वास्थ्य की रक्षा करने का काम मनपा प्रशासन और पदाधिकारियों का है। इन्हें जल्द से जल्द न्याय मिलना चाहिए और नाले की साफ सफाई होनी चाहिए।
दर्शकों नमस्कार, इस समय में बीसीएन की टीम बजरंग नंबर गली नंबर 10 के उस नाले के पास खड़ी है जहां पे गंदगी का आलम है, काफी बदबू आती है और कूड़ा कचरा कितना है आइए हम बताते हैं। आप देख सकते हैं कि बीसीएन का ये कैमरा आपको ये पूरा नज़ारा बता रहा है। ये बजरंग नगर का ये वही नाला है जहाँ कूड़े कचरे से पूरा लबालब भरा हुआ ये नाला है और पानी की निकासी नहीं होने से यहाँ पे मच्छरों का आतंक है और कई लोग, कई परिवार इस बीमारी के चपेट में आए हुए हैं। ऐसे में सवाल ये बनता है कि इस ओर किसी का ध्यान है या नहीं, यही जानने के लिए आज बीसीएन की टीम पहुंची है बजरंग नगर के गली नंबर 10 में। आप देख सकते हैं, थोड़ा पैन करके बताएं कि तमाम नागरिक बीसीएन टीम को अपनी बात बताने के लिए यहाँ पे बड़ी संख्या में मौजूद है और हर किसी ने पालन भी अच्छे से किया हुआ है, सबने मास्क भी लगा लिया है। लेकिन जिस प्रकार से ये जो बदहाली इस नाले की जो हुई है, आखिरकार क्यों हुई है, यही जानने के लिए हम यहाँ पे पहुँचे। अ, सर आप बताइए क्या तकलीफ है यहाँ पर?
यहाँ पे पूरा कचरा जमा हो जाता है और बहुत ज़्यादा मच्छर हो गए हैं, बास आती है और गड्ढे गिरे हैं, पूरे सांप आते हैं, बिच्छू आते हैं यहाँ से। और ढाई साल हो गए यहाँ पे अ, ये नाले के ऊपर स्लैब डालने के लिए बोले हैं, लेकिन अभी तक किसी ने कुछ किया नहीं है।
सर हमारा प्रॉब्लम ऐसा है कि हमारे घर के तरफ छोटे छोटे बच्चे हैं उसमें कैसा वहाँ पे रोड पे पूरे ये है गड्ढे है तो उसमें कैसा उसको हम दो तीन साल हो गए कि नगर सेवक के तरफ में जा जाके लेकिन वो कुछ यहाँ पे रिस्पॉन्स कुछ दे नहीं रहे आ नहीं रहे इधर सिर्फ देख के जाते हैं यहाँ से।
तो यहाँ के पार्षद ध्यान नहीं दे रहे, ऐसे ही यहाँ के नागरिकों का कहना है। आप क्या कहना चाहोगे, क्या तकलीफ है यहाँ पर?
बच्चों को खेलने के लिए जगह नहीं है यहाँ पे। स्लैब के लिए पहले से बता रखा है लेकिन आते हैं बोलते हैं कि करवा देते करके लेकिन वापस चले जाते हैं।
कितनी बार शिकायत की आपने?
अभी तक पाँच छः बार हो चुका है।
पाँच छः बार शिकायत करने के बावजूद भी यहाँ के पार्षद ध्यान नहीं दे रहे, ना कोई अधिकारी ध्यान दे रहा है, ऐसा इनका कहना है। आ, आ, मैडम आप बताइए क्या तकलीफ है?
नाले में गंदा पानी है, गटर का पानी कहाँ से आता मालूम नहीं है। यहाँ पे पूरा का, काड़ी कचरा है। कर्मचारियों को बोलो कंप्लेंट दियो तो वो कुछ काम नहीं करते बराबर, कुछ नहीं करते। नगर सेवक भी कुछ ध्यान नहीं दे रहे हैं। वारंवार हम कंप्लेंट दे रहे हैं, लेखी कंप्लेंट दिया लेकिन कुछ भी नहीं किया। अधिकारी ने कोई ध्यान नहीं दिया, बस आके आके देखते हैं। कोई कोई तो आते भी नहीं है, वहाँ तक आते हैं, ये लाइन में आते ही नहीं है।
क्या नाम है आपका?
पुष्पा भुंडे।
तो आप थी पुष्पा भुंडे। पुष्पा भुंडे जैसे तमाम नागरिकों ने ये जानकारी देते हुए ये बताया कि नाले की किस तरह से लचर हालत और बदहाली हुई है और अभी तक ये साफ सफाई नहीं हुई है, जिसके चलते यहाँ पे गंदगी का आलम है। हम आपको एक चीज़ ऐसी बताना चाहेंगे, यहाँ इस परिसर के जब छोटे बच्चे खेलते हैं तो बच्चे अक्सर यहीं खेलते हैं और ये जो बड़ा जो गड्ढा दिखाई दे रहा है, यहाँ से बड़े-बड़े इस नाले में जो सांप पनप रहे वे सांप यहाँ से आते लोगों के घर में भी घुसते हैं। ऐसे में इन बच्चों के लिए काफ़ी खतरा साबित है। ये एक गड्ढा नहीं, इसके बाद और भी कुछ गड्ढे हैं, ये देख सकते हैं। और इस पर प्रशासन अगर ध्यान नहीं देगा तो ध्यान देगा कौन, क्योंकि लोकतंत्र में जीने वाले लोगों के साथ ये भद्दा मजा। ये देखिए इसके अंदर कई सांप यहाँ पे अंदर में विराजमान है और समय मिलते हुए बाहर निकलते हैं, जबकि इस परिसर के छोटे बच्चे भी खेलते रहते हैं। हो सकता है कि अगर वो सांप ने किसी बच्चे को काट लिया तो बहुत बड़ी अनहोनी हो सकती है, घटना हो सकती है, उनकी मौत भी हो सकती है। आखिरकार इसके लिए जिम्मेदार होगा कौन, ये एक सवाल बनता है। पार्षदों को कई बार बताया गया, यहाँ के अधिकारियों को बताया गया, लेकिन उन्होंने भी ध्यान नहीं दिया। आखिरकार लोकतंत्र में जीने वाले इन लोगों के साथ इतना बड़ा भद्दा मजाक प्रशासन क्यों कर रहा है, क्यों नहीं ध्यान दे रहा है? स्वच्छ nagpur सुंदर nagpur की बातें और डींगे हाँकने वाले ये प्रशासन और पदाधिकारी आखिरकार कर क्या रहे हैं, ये एक सवाल अपने आप में है। ऐसे में इन लोगों के स्वास्थ्य की तरफ ध्यान देना चाहिए। और जिस तरह से गंदगी का ये जो आलम है, ये महज एक बजरंग नगर के नाले की बात नहीं, शहर में ऐसे कई नाले जिनकी सफाई अभी भी हुई नहीं है। सुस्त प्रशासन आखिर कब जागेगा, पदाधिकारी कब जागेंगे, क्योंकि चुनाव के दिन हर कोई वोट मांगने के लिए आता है, मगर जब चुन के जाते हैं तो वो देखते तक नहीं। यही आलम है हर परिसर का, खासतौर पे बजरंग नगर गली नंबर 10 का। इसलिए इन लोगों को न्याय मिलना चाहिए, जल्द से जल्द ये नाला की साफ सफाई होना चाहिए। ऐसी पहल बीसीएन के माध्यम से भी की जा रही है। अब देखना होगा कि इस और प्रशासन क्या कदम उठाता है और कितने जल्द से जल्द ये कार्रवाई करके इन लोगों को एक निजात दिलाता है और इस नाले की साफ सफाई करता है। इस और तमाम शहर के नागरिकों की निगाहें लगी हुई है। बजरंग नगर गली नंबर 10 से कैमरा पर्सन मोनू खान के साथ संजय मीरे, BCN NEWS nagpur।